नमस्कार बहुत स्वागत है आपको कार्तिक पुर्णिमा को लग रहा है चंदर ग्रहन इस बार कार्तिक पुर्णिमा आठ नोवंबर 2022 को मनाई जाएगी और इस दिन लगेगा चंदर ग्रहन तो तमाम जो विधी विधान है उसके साथ तो आप पूजा करेंगे लेकिन चंद पूरानिक गरंथों में कई सारे सकुन अपसकुन हैं माननेताय हैं परंपराय हैं और हम अपने घर के बड़े बुजुर्गों को भी यह कहते सुने हैं कि ऐसा मत करो ऐसा होगा वैसा मत करो तो क्या आपको पता है इन चीजों के पीछे भी कुछ बैग्यानिक तक थे छिप अपने आपको खड़ा देखता है तो यह सो भागे का प्रतीक माना जाता है माना जाता है निकट भविस्य में उनको बहुत इंकम होने वाली होती है कभी घर में उल्टा जारू मत रखिये यह अपसकुन होता है और घर परिवार के लोग अगर घर से बाहर जाते हैं तो अच्मी और प्रसन हो जाती है अगर आप नया घर बेगर में जा रहे हैं भवन में जा रहे हैं तो पुराना जारू ले जाना आप सकुन माना जाता है यह अच्छा नहीं माना जाता है आप नई जारू लेकर प्रवेश करें पौरानिक माननेताओं के अनुसार जारू ना स जास्त्रों में कहा गया है जिस घर में जारू का अपमान होता है वहां धन हानी जरूर होता है क्योंकि जारू में धन के देवी मालक्ष्मी का वास माना गया है आज हम आपको जारू से समंदित कुछ खास बाते बताएंगे कब खरीदें कब हटाएं और जारू सबसे पहले कह लगाएं और किस तरीके से लगाएं कि जीवन में खुसियां चली आएं देखिए जारू के बारे में कुछ खास बाते जो आपके लिए जानना बहुत आवस्यक है जारू को कभी भी घर से बाहर या छट पर मत रखिए दिन में रख सकते हैं आप धोकर सुखने दीजे लेकिन रात में बिल्कुल भी मत कीजिए यानि खुले आसमान के नीचे जारू मत रखिएगा वरना लक्षमी का अपमान होगा ऐसा करने से आपके घर में चोरी होती है बैपारस्थल में चोरी होती है इसलिए आपको जारू खास कर खुले जगह में रात के समय मत रखिए जब भी रखिए कहीं पर आप ढखकर रखें या चायादार जगह में रखें जारू को हमेशा छीपा कर ही रखना चाहिए जैसे आप अपने धन को छीपा कर रखते हैं ठीक वैसे ही अब यह नहीं कि कहीं भी पड़ा हुआ है आते जाते लोगों की नजर जारू पर रही है यह पक्षी हो चिडियां हो कीडे मकोडे हो क्योंकि जारू मारकर आप खासकर जानवर को भूल कर भी ना भगाएं किसी को भी नहीं यह अच्छा नहीं माना जाता आपके अच्छे दिन कभी भी खत्म ना हो इसके लिए गलती से भी आप जारू को पैर मत लगाईए अब यह न नहीं तो लक्षमी रूस्ट हो जाती है आपके घर से चली जाती है और घर परिवार से जब आपके घर से लोग जाते हैं बाहर जैसे की बच्चे स्कूल चले गए पती ऑफिस चले गए तुरन से जारू मत लगाईए कम से कम 10 मिनट 15 मिनट इंतजार करें कुछ और आप काम करने इस बीच उसके बाद ही जारू लगाएं तो अच्छा है नहीं तो यह अपसकून माना जाता है ऐसा करने से जो भी वेक्ति घर से बाहर निकले हैं उनको बेवज़ब परिसानिया होती है वो सफलता मिलती है तो जारू के बारे में कुछ खास प्रियोग भी किये जाते हैं और जारू हमारे जीवन की खुसियों को बढ़ाता है आपको पता है जारू का गुप्तदान भी किया जाता है दुनिया भर में कई लोग ऐसे हैं जो टोने टोटके पर यकिन रखते हैं और इन्हें अपना कर तकलीफें भी भगाते हैं धन की मुस्किलें भी दूर हो ज सकता नहीं होती बस चोटा सा काम कीजिए और जीवन में खुसियां लोटाती है अगर आप मा लक्षमी की किरपाच चाहते हैं तो अपने घर के आसपास किसी भी मंदिर में ब्रह्म मुहुर्त में एक आदसी तिथी या गुरुबार के तिथी या सुक्रवार के तिथी के द चनलाब होता है लेकिन ब्यक्ति बिसेश को भूल कर भी जाडू का दान मत कीजिए तो अगर दिन सुभी योग सुभ दिन में आप करते हैं तो आपके घर में अस्थाई लक्षमी का वास होता है बस यह करना है कि आप एक दिन पहले ही जाडू खरिद कर ले आईएगा लेक के बाद ही हटाएं तो बढ़ियां है जाडू से समंदित बहुत सारी ऐसी बाते हैं जो जीवन की परेसानियों से बाहर निकालता है तो चली जानते हैं देखिए सुर्यास्त की होने के बाद भूल कर भी घर में जाडू मत लगाईए इससे लक्षमी रूट जाती है और सु आपने घर में जाडू एक जगह पे रोज रखें यह नहीं कि आज यह रख दीए कल वहां रख दीए ऐसा मत कीजिएगा नहीं तो आर्थिक मुस्किलें परिसान करेगी अगर आप सपने में जाडू देखते हैं तो इसका मतलब भी यह होता है कि धन की मुस्किलें परिसान करने वाली है आपके घर में कुछ जाड़ो ऐसी है जो बहुत पुरानी है यूज नहीं हो रहा है तो उसको हटा दीजिए तुटे-पुटे वे जाड़ो या तूट-टूट कर गिर रहा है ऐसे जाड़ो यूज ना करें नहीं तो इससे भी धन का लॉस होता है घर में ऐसा मा में जीवन में जो परिसानी है वो समाप्थ हो जाए तो पास कि किसी भी मंदिर में खासकर लक्ष्मी नायान का मंदिर हो तो अति उत्तम होगा आप एक या तीन जाड़ो जाकर दान कर दें अच्छा होगा एक ही करें आप अरली मॉनिंग भोर किसमें लेकर जाएं मंदिर वहां जाकर उसी जाड़ो से सफाई करें और वहीं पर छोड़कर भगवान से अपनी मनुकामना कहकर वापस आ जाएं सिगर आपकी मनुकामना पुर्ण हो जाएगी हमने आपको बताया कि मंदिर में आप जाड़ो किस दिन दे सकते हैं दान लेकिन क्या आपको पता है कि जाड़ो खेदने के भी नियम होते हैं तो देखे चुकी जाड़ो मालक्षमी का प्रतीक है इसलिए खराब जाड़ो या पुराना जाड़ो भूल कर भी गुरुवार और सुक्रवार के दिन घर से मत निकालिए नहीं तो मालक्ष्मी चली जाएंगी गुरुवार के दिन भगवान स्रीहरी का दिन है और सुक्रवार मालक्ष्मी का दिन है तो जारू निकालने से भगवान रुष्ट हो जाते हैं चले जाते हैं इसलिए आप इन बातों का ध्यान रखें जारू खरीदने के लिए सबसे अच्छा दिन मंगलवार और सनीवार होता है ऐसा करने से घर में आर्थिक सिती में सुधार आता है संपन्नता आती है और जारू अगर कृष्ण पक्ष में आप खरीदें तो अच्छा होता है अब कृष्ण पक्ष क्या होता है जाडू खड़ी दें तो बहुत अच्छा होता है और जाडू को भूल कर भी अपने बेड के नीचे मत रखिएगा नहीं तो आपके जीवन में कलह कलेस परिसानी बढ़ जाएगी क्योंकि जाडू नकायत्मक एनरजी को बाहर करता है तो कहीं न कहीं उसमें निगेटिव एनर पिर कहां फेकें ये भी बात है देखिए जब भी आप घर में धन की कमी नहीं होगी अगर चोटे-चोटे उपाय आप कर लेते हैं तो पुरानी जाडू को आप सनी बार अमवस्या होली का दहन ग्रहन के बाद अपने घर से निकाल सकते हैं और इस दिन पुरानी या टुट पुरी जाडू को अपने घर से बाहर निकालते हैं तो माना जाता है घर में दरिता नकार्तमक सकतियां अपने आप जाडू के साथ चली जाती है और घर में सुकसानती आ जाती है अगर आपके घर में जाडू बहुत तुट गया है पुराना हो गया है तो फेकने के लिए भ यहां उस पर कोई पैर ना रखें याद रखिए सनीवार अमवस्या ग्रहन के बाद जारू निकालना सबसे सुब होता है लेकिन भूलकर भी एकादसी गुरुवार सुक्रवार और लक्षमी पूजन के दिन जारू घर से मत निकालिए नहीं तो आपके जीवन में परेसानी आ जीवन की बहुत सारी मुश्किलों से आपको बाहर निकलने में आसानी होगी और जारू दान देने से दैता रुपी परेसानी भी समाप्त होती है स्वास्त भी उत्तम रहता है तो सिर्फ ऐसे ही आप रखके नहीं आए बलकि मंदिर की सफाई कर दें और जारू वहीं पर छ कि घर में ही साइड में कठा करके रख दें और जब जारू लगाना बहुत जरूरी हो तब जीरे वाला परियोग तो बहुत ही जरूरी है कि आप कर ही लें ताकि मुश्किलों से बचे रहें तो हम आपसे विजा लेते हैं हर हर महादेव अगर जानकारी अच्छी लगे तो और देव दिपावली की आप सभी को धेर सारी सुपकामना है वीडियो पसंद आए तब लाइक कर सब्सकाइब करें अपनों से सेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरू लिखें धन्यवाद